तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो renegade immortal के नेक्स्ट नोवेल के एपिसोड नंबर three three hundred twenty three में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि अभी तक हमने पिछले एपिसोड में देखा कि कैसे वांगलिंग ब्रेक थ्रू करने के बाद डायरेक्टली चला जाता है सेक्ट पे अटैक करने के लिए, जहाँ के पहले तो वो फॉर्मेशन को तोड़ता है, जिसके कारण जितने भी devil dao sect के कल्टिवेटर्स होते हैं, जो कि थर्टी थाउजेंड होते हैं, वो सभी हैरान हो जाते हैं। किसी को समझ नहीं आता कि यहाँ पे ऐसा हुआ कैसे, क्योंकि यहाँ पे बताया जाता है कि जिस दिन से ये फॉर्मेशन बना है किसी की हिम्मत नहीं थी कि वो इस फॉर्मेशन पे अटैक कर सके, लेकिन इसको कई बार डिस्ट्रॉय तो किया जा चुका है, जो कि पावरफुल बंदे थे जो कि एम्प्रेस ही किया करते थे, लेकिन फिर भी जिस तरीके से वांगलिंग ने इसको डिस्ट्रॉय किया है आज तक किसी ने नहीं किया है। और जैसे ही वहाँ पर वो फॉर्मेशन टूटती है वहाँ पर दो ग्रुप्स बन जाते हैं, मतलब जो ग्रुप्स होते हैं जो वार्निंग पे उस फॉग में अटैक करने के लिए गए होते हैं उनकी लाशें नीचे खिलने लगती हैं और इसको देखकर तो सभी हैरान हो जाते हैं। और यहाँ पे एक ओल्ड मैन को भी दिखाया जाता है जिसको विश्वास नहीं होता, उसे पता होता है कि यह फॉर्मेशन कितनी ज़्यादा पावरफुल है और इसको तोड़ने के लिए कितनी एनर्जी की ज़रूरत होती है। हैरान होते हुए क्या था कि आखिरकार इसकी कल्टीवेशन लेवल किस लेवल पे आ चुकी है। पीछे से सूरज हटता है और फाइनली वहाँ से वांगलिंग बाहर निकलता है। वहाँ पे ओल्ड मैन को दिखाया जाता है जो सब प्रेस करते हुए कहता है कि आखिरकार आप है कौन और आखिरकार आपने हमारे devil dao sect के फॉर्मेशन पे अटैक क्यों किया। तो wang lin वहाँ पे आगे बढ़ता और कहता है कि तुम मुझे नहीं जानते। तो वो ओल्ड मैन कहता है कि, कि मेरा devil dao sect यहाँ पे नाइन सिक्स और थर्टीन फैक्शन में से एक है और हमारे पास एम्परर एक जाल्ट एंसेस्टर भी है, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे हम पे अटैक करें, आखिर हमारा आपसे मसला क्या है, मतलब आपका हमारे से क्या दुश्मनी है। अब यहाँ पे वो दो एल्डर्स आ जाते हैं जिनके पास बहुत ही लेट लेट वाइट ट्रिबुलेंट की पावर होती है। अब यहाँ पे दिखाया जाता है कि वह उन सबसे कहता है कि क्या तुम मुझसे भूल गए हो, क्या तुम मुझे भूल गए हो, मुझे अभी भी तुम सब याद हो और यहाँ पर तो सिर्फ सौ साल ही गुजरे हैं, तुम्हें तो याद ही होगा कि आखिरकार मैंने कैसे मैन अर्थ कॉन्टिनेंट में स्लाउटर मचाया था, क्या तुम्हें मैं याद आ गया। अब जैसे ही वहाँ पे वांग अपने रॉब को हटाता है वहाँ के बंदे इमीडिएटली जान जाते हैं और सौ होते हुए कहते हैं wang lin ये तुम हो, आखिरकार तुम जिंदा कैसे हो, तुम्हें तो devil dao sect master ने मार दिया था ना, अब तुम्हारी बॉडी को उस सेक्ट मास्टर के पास भेज दिया था, आखिरकार तुम यहाँ पे कैसे आ सके हो। अब यहाँ पे सभी के सभी कल्टिवेटर्स हैरान हो जाते हैं कि तो wang lin है। अब सबने सौ साल पहले wang lin के बारे में चर्चा सुनी होती कि उसने क्या क्या कारनामे किए होते हैं। अब यहाँ पे दो लेट स्टेज वाइट ट्रिबुलेंट्स जो कि ओल्ड मैन होते हैं वो यहाँ पे प्रिपेयर हो जाते हैं क्योंकि वो जान जाते हैं कि आखिरकार wang lin उन सबके साथ क्या करने वाला है। अब wang lin कहता है कि उस वक्त मैंने कहा था अगर मैं भागने में कामयाब हो पाया तो मैं devil दाओ सेक को पूरे इमोर्टल एंस्ट्रल कॉन्टिनेंट से मिटा दूंगा, उसके नामो निशान को ख़त्म कर दूंगा। जिसके साथ दिखाया जाता है वो अपने यिन ब्लेड को जो कि थर्टी फीट लंबा होता है उससे भी निकाल कर उन सब पे अटैक कर देता है। और दिखाया जाता है कि wang lin में एक मानो मिस्टीरियस मॉन्स्ट्रस एनर्जी सराउंड करने लगती है। ये कारण यिंग यांग की वजह से ही हुआ होता है, जिसके कारण वो उन सब पे अटैक करता है उसी यिंग एंड यांग ब्लेड की वजह से, जिसको देखकर वो बुढ़े आदमी के एक्सप्रेशन बदल जाते हैं, क्योंकि वो फील कर पा रहे होते हैं कि wang lin के अंदर से निकलने वाली टेरिफाइंग ऑरा बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे अगर नहीं रुका गया तो वो मारे जाएंगे। और वो लेट ट्रिबलेट वर्ल्ड का बंदा था, इसके कारण उसे आगे आना पड़ा था। और दिखाया जाता है कि वो उसको रोकने की कोशिश करने लगता है, लेकिन wang lin रुकने वाला कहाँ था। वो अपने उस अटैक में और भी फाइव एलिमेंट्स की पावर अपने सारे एट्रीब्यूट्स को जोड़कर अटैक कर देता है ताकि उस बंदे, उस ओल्ड मैन को मारा जा सके। अब दिखाया जाता है कि वो अटैक कर चुका होता है और यहाँ पर अपनी सारी पावर्स को गैदर करके उसने अटैक किया था। अब उन दोनों ओल्ड मैन को बहुत ही दिक्कत का सामना करना पड़ता है, वो उस अटैक को रोक ही नहीं पा रहे होते हैं। और यहाँ पे हमें wang lin के पिछले कहानी के बारे में बताया जाता है कि क्या से उसने इतना सफ़र किया था। इस पार्ट को स्किप करता हूँ क्योंकि आपने सारे एपिसोड्स को देख रखा है तो आपको पिछले की कहानी तो पता ही होगी और क्या क्या हुआ वो सब जानते ही होंगे। अब दिखाया जाता है कि यहाँ के बंदे उसको रोकने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन wang lin काफ़ी ज़्यादा गुस्सा था, वो उस पर अटैक कर देता है। और इसी के साथ दिखाया जाता है कि वो अपने यिंग ब्लेड से उन सबके जितने भी पावर्स होते हैं उन सबको नलिफाई करता है। अब देखो जो ओल्ड मैन होते हैं, जो दोनों ओल्ड मैन, वो अपने ट्रेजर्स को निकाल लेते हैं ताकि वो इस अटैक को रोक सके, लेकिन wang lin का पावर इतना ज़्यादा होता है कि वो उन दोनों के ट्रेजर्स तक को तोड़ देता है। मानो wang lin के पीछे से एक सूरज निकल चुका हो, उतनी लाइट उसके पीछे से निकल रही थी। अब ये देखकर वो दोनों व्हाइट ट्रिबलेंट्स के बंदे मानो हैरान हो जाते हैं। अब वो दोनों ट्रू व्हाइट ट्रिबलेंट्स एग्जैक्ट्स होते हैं, जैसा मैंने एग्जैक्ट्स के बारे में आपको पहले बता दिया कि उसकी पावर कितनी ज़्यादा टेरिफाइंग होती है, अपने लेवल्स के अंदर वो क्या से बंदों को आसानी से मार सकते हैं। लेकिन दिखाया जाता है कि wang lin के सामने उसकी एक नहीं चलती है। अब wang lin फिर से अटैक करता है और यहाँ पे वो अपने सेवन कलर सेलेस्टियल सॉवरेन्स की पावर्स को भी यूज़ करता है और दिखाया जाता है कि वो अपने गोल्डन मेटल डाओ का भी यूज़ करने लगता है, गोल्डन पावर डेविल ऐसे ही करके अपने थंडर्स हर एक चीज़ का यूज़ करने लगता है, अपने पावर्स का यूज़ करने लगता है, अपने फाइव एलिमेंट्स बॉडी का फिर से यूज़ करता है, फिर से हिन ब्लेड से अटैक करता है, फिर से गोल्डन नाइट से अटैक करता है। मतलब यहाँ पे वो मानो अटैक की बौछार कर चुके होते हैं। यहाँ पे ओल्ड मैन मानो डर से कांप गया होता है क्योंकि जो पहला अटैक wang lin ने किया होता है उसके सबसे पावरफुल ट्रेल्स को भी काट दिया होता है, ऐसे ही तोड़ दिया होता है। और दिखाया जाता है कि वो अटैक जाके एक ओल्ड मैन को लगता है, जो कि ऑब्वियसली वही ओल्ड मैन होता है। और दिखाया जाता है उस एक अटैक से उस बंदे की सर धड़ से अलग हो जाती है, उसका सोल भी उस ओरिजिन ब्लेड की वजह से कट कर रह जाता है, मतलब वो खत्म, सिर्फ एक ही बंदा बचा हुआ था। और ऐसे किसी वर्ल्ड ट्रिब्यूनल एग्जाइल का मरना ये सब शौकी होना ही था। और ये सभी इतना फास्ट हुआ था, मतलब मैंने आपको बताया इतने देर में, लेकिन ये एक सेकंड के अंदर से भी कम समय में हो चुका होता। और इस नज़ारे को देख कर तो वो thirty thousand devil dao sects members को रिएक्ट करने का भी मौका नहीं मिलता, जिन्हें वो भगवान जैसा मानते थे कि इनको हराना तो मुश्किल है। आज अपनी आंखों से ही उसे इतनी आसानी से मरता हुआ देखना आपको क्या ही लगेगा, ये बहुत ही शॉकिंग होता है। जिसके बाद हमें उस दूसरे बंदे को दिखाया जाता है जो कि मानो पूरा डर चुका होता है, उसमें लड़ने की ताकत नहीं बचती और वो वहाँ से भागने लगता है, अपनी मौत को वो देखना नहीं चाहता और कहता है कि मुझे मत मारो, मुझे मत मारो। वहाँ पे अभी डेविल डाउ सेक्ट की वो बिल्कुल भी केयर नहीं कर रहा था, उसे चिंता थी तो अपनी लाइफ की, जिसके बाद वो भागने लगता है। लेकिन wang lin उसे जाने थोड़ी ना देने वाला था और उसके पीछे जाता है और उस पर फिर से अटैक करता है अपने फान जो कि नाइन फिंगर्स वाली होती है, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बता रखा था। अब दिखाया जाता है कि वो भी उसमें बंद हो जाता है, वहाँ पे फिर से वो अपने सील से अटैक कर देता है और फिर से उसके पीछे दो और पाम्स अटैक जाके उस पर अटैक कर देता है और साथ में अपने फाइव एलिमेंट्स ट्रू बॉडी से भी अटैक करता है और साथ में अपनी थंडर एसेंस मतलब वही सारे प्रोसेस को रिपीट करके उस पर अटैक कर देता है। और वो बंदा समझ जाता कि आज वो नहीं बचने वाला है और दिखाया जाता है कि वो वहाँ पर मारा जाता है, जिसको देखकर वहाँ के जितने भी बंदे होते हैं वो सभी डर के कांपने लगते हैं, क्योंकि उनके दो सबसे पावरफुल एल्डर्स मारे जा चुके हैं और वो लोग तो उस wang lin के सामने एक चींटी के बराबर रह सकते थे। और दिखाया जाता है कि वहाँ पर wang lin उन सारे पूरे के पूरे डेविल डॉ सेक्ट्स को घेर लेता है अपनी एनर्जी से, ताकि कोई भी वहाँ से भाग ना सके। और दिखाया जाता है कि वो पूरे के पूरे सेक्ट पर ही अटैक कर रहा है, जो कि अटैक पूरे के पूरे सेक्ट को कवर कर लेता है। मतलब वो थर्टी थाउजेंड जितने भी लोग थे वो उसमें से किसी एक को भी नहीं छोड़ने वाले थे। सब लोग अपनी जान बचाकर भागने की कोशिश कर रहे होते, लेकिन कोई भी कुछ नहीं कर पाता, वो सभी उसमें मारे जाते हैं। और वहाँ पे दिखाया जाता है कि यहाँ पे वो नहीं बचने वाला। और फिर हमें दिखाया जाता है कि वो सब रेसिस्ट तो कर रहे थे लेकिन सभी मारे जा चुके थे, लेकिन उनमें से जो कुछ बंदे थे वॉइड ट्रिब्यूनल्स के वो बचते हैं, तो इसके कारण वो अपनी पावर को बर्न करके फिर से उस पर अटैक कर देता है, लेकिन क्या करें वो भी नहीं होता है। इसी के साथ हमें और भी ओल्ड मैन को दिखाया जाता है जो कि अपने लाइफ फॉर्म को बर्न करके उस पर अटैक करता है, लेकिन wang lin को अपनी सिर्फ सेवेंटी परसेंट पावर का ही यूज़ करके उस ओल्ड मैन को भी ख़त्म कर देता है। मतलब उसने अपने लेवल्स को इस लेवल तक पहुंचा दिया था कि वो एम्परर के ट्रू फेक एम्परर, मतलब मान लो वो लेट वर्ड है तो उसमें अपनी लाइफ एसेंस को बर्न करके अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करके वो एम्परर लेवल तक चला गया था, जो कि फेक एम्परर लेवल तो होता है।
लेकिन इसके कारण उसकी लाइफ स्पेन सिर्फ दस सांसों की बची हुई होती है। लेकिन wang lin को उसे मारने में सिर्फ अपने सेवेंटी परसेंट पावर का ही इस्तेमाल करना पड़ा और अपने सिर्फ तीसरे ब्रेथ में ही उसको ख़त्म कर देता है और वो मारा जाता है। और यहाँ पे wang lin कहता है तो ऐसा होता है पावर एक एम्परर का। अब एम्परर से उसने कभी भी फाइट नहीं की होती, ट्रू एम्परर आज तक उससे सामना ही नहीं हुआ तो फाइट कैसे होगी। यहाँ पे वो कहता है कि अब क्या ही क्या सके। इसके बाद दिखाया जाता है कि उसने पूरे सेट को तो तबाह कर दिया था, जिसके बाद वो कहता है कि अभी भी तुम अपने आप को सामने नहीं लाना चाहते हो। अब देखो devil dao sect master के सारे सेक्ट को डिस्ट्रॉय कर दिया गया था, लेकिन सेक्ट मास्टर अभी जैसे मैंने बताया कि वो कल्टीवेशन में है, जिसके कारण वो बाहर नहीं आया होता है। अब यहाँ पे wang lin कहता है कि आखिरकार तुम सामने क्यों नहीं आ रहे हो, क्या तुम ब्रेक थ्रू करना चाहते हो, चलो मैं तुम्हें चांस देने वाला हूँ। जिसके बाद दिखाया जाता है कि वहाँ पे थर्ड स्टेप कल्टीवेटर्स भी आने लगते हैं। अब wang lin जितने भी बचे हुए कीड़े मकोड़े होते हैं उनको ऐसे ही ख़त्म कर देता है। मतलब एक अटैक्स में देखा जाए तो मोस्टली बंदे मारे जा चुके थे, कम्प्लीटली नहीं, क्योंकि एक बड़े से सेट को कम्प्लीटली एक ही अटैक में ख़त्म कर पाना यार ऐसा क्या ही कर सकता है कोई भी। अब वो हर एक को चुन चुन कर मारने लगता है। दिखाया जाता है कि कोई भी उसके हाथों से नहीं बचता। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है devil dao sect master को, जो कि अभी भी कल्टीवेशन में होता है। वो उन सब की चीखें सुन पा रहा होता है, उन सब की सोल भी पूरी तरह से जल रही होती है। वो उनकी चीखने चिल्लाने की आवाज़ों को कानों से सुन पा रहा था, लेकिन फिर भी वो बाहर नहीं निकलता क्योंकि उसे डर था, क्योंकि उसने देखा था कि कैसे wang lin ने गोल्डन रॉब ओल्ड मैन को एक ही पावर एक ही झटके से मार दिया था, जबकि उसकी पावर गोल्डन एम्परर कल्टीवेशन जितनी आ चुकी होती है। और वो डर रहा होता है क्योंकि अगर वो सामने गया तो वो मारा जाएगा अगर wang lin ने अपनी फुल कल्टीवेशन को रिलीज कर दिया। और अगर उसे ये भी पता चला कि wang lin ने हेवनली बुल सोल आर्मर को तो यूज ही नहीं किया तो बच्चा वो तो अभी अपनी जान दे देगा ऐसे ही सदमे से। अब यहाँ पे कहता है कि मैं बाहर तो नहीं जा सकता हूँ, मैंने ऑलरेडी इस मैटर को ओल्ड एंचेस्टर को बता दिया है, मुझे नहीं पता कि आखिरकार उन्हें आने में कितना टाइम लगेगा, लेकिन क्या हुआ उन सब के मरने पे, जब तक मैं जिंदा हूँ फिर से अपने सेट को बना सकता हूँ, मेरे पास बैकअप प्लान भी है। और यहाँ पे वो इंतजार करने लगता है कि कब उसे एंचेस्टर वहाँ पे उसे बचाने आए। देखो कल्टीवेशन करने गया है तो उसके चारों तरफ एक पावरफुल फॉर्मेशन लगी हुई थी और उस फॉर्मेशन को कोई ना तो कोई गार्ड कर रहा होता है, जिसको कि अभी हम लोग जानने वाले हैं। अब दिखाया जाता है कि वो ऐसे ही इंतजार कर रहा होता है कि कैसे भी करके उसके लिए कोई मदद आ जाए। और अब फिर हमें दिखाया जाता है सीन चेंज कर बाकी सारे हेवनली बुल कंट्री में, जहाँ पे एक बहुत बड़ा इवेंट आने वाला होता है, जिसके लिए काउंटलेस ग्रीन डेविल कल्टीवेटर्स इसका इंतजार कर रहे होते हैं। और सभी हमें दिखाया जाता है कि जितने भी वॉइड ट्रिबुलेंस के कल्टीवेटर्स होते हैं, sect master seven void turbulence cultivators, वो सभी आसमान की तरफ देखने लगते हैं क्योंकि आसमान से कोई आने वाला होता है गोल्डन नाइट्स में। और यहाँ पर मानो एक अलग चीज़ होने वाली होती है जो कि हम लोग अभी देखने वाले हैं। और दिखाया जाता है कि तभी वहाँ पर एक बंदा अपीयर होता है उसी गोल्डन लाइट में से, जो कहता है heavenly bull continent, green devil continent, सभी जितने भी मेंबर्स हो सेलेस्टियल क्लैन के हमारे फरमान को एक्सेप्ट करो। अब देखो यहाँ पे फरमान लेकर आया हुआ होता है एक बंदा और वो सभी अभी जाने लगता है। वहाँ पर दो और मतलब टोटल में तीन बंदे होते हैं जो कि फरमान लेकर आए हुए होते हैं। एक तो ग्रेट सोल सेक्ट पे आया होता है और दूसरा ग्रीन डेविल कॉन्टिनेंट की तरफ निकल पड़ता है ताकि वहाँ पर जाके वो अपने फरमान को यहाँ पे बता सके। और एक और जो फरमान होता है वो यहाँ पे डेविल कॉन्टिनेंट में आने वाला, मतलब ग्रीन devil dao sect में आने वाला होता है। और अब फिर सभी लोग आसमान की तरफ देखने लगते हैं जहाँ पे वो बंदे उन सबको देखकर अपने घुटनों पर आके कहते हैं imperial family, celestial family, imperial direct. अब यहाँ की कोई भी बंदे को देख लो, चाहे उसकी कल्टीवेशन कितनी ही ज़्यादा क्यों ना हो, वो सभी इंपीरियल एडिक्ट को देखकर झुक जाते हैं क्योंकि ये एम्परर के द्वारा फरमान होता है, अगर इसको नहीं माना तो उन्हें वहीं पे मार दिया जाएगा। इसी के साथ दिखाया जाता है कि वो उसको बताते हैं कि यहाँ पे क्या है और वो कहता है कि देखो हमारे तरफ से एम्परर ने ये कहा है कि यहाँ पर तुम सबको ज्वाइन करना है और तुम सबको हमारे पास आना है। और वो सबके नाम लेने लगता है कि यहाँ पे ग्रेट सोल सेक्ट में से जो भी बंदे बचे हुए हैं उन सबको हमारे पास आना है। और इसमें वो नाम बताने लगता है कि इसमें कौन कौन कल्टीवेटर शामिल हैं, जिनमें से यू यी फेंग, टांग जिया, एज क्लाउड जू है, जाओ डोंगजिंग और और भी बंदे होते हैं जिनका नाम नहीं बताया गया था। टोटल एट बंदे होते हैं जिनको कि बुलाया गया होता है। अब इन सब की पावर बहुत ही अच्छी खासी होती है, टेरिफाइंग भी होती है क्योंकि इन्होंने वॉर में बहुत कंट्रीब्यूट किया होता है। यहाँ पे वो कहता है कि तुम सभी बंदे यहाँ पर हमारे एम्पायर की बातों को मानोगे और हमारे एम्पायर के दरबार में हाजिर हो गए। तो ये कहता है कि ठीक है हम लोग आ जाएंगे, जिसके बाद सभी लोग ओबे करते हैं वो गोल्डन लाइट वहाँ से निकल पड़ता है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि वो ऐसे ही ग्रेट सोल सेक्ट में जाकर अपनी फरमान को जारी करता है, वहाँ के जीनियसेस को बैटल के लिए बुलाता है। देखो यहाँ पे एक बड़ा इवेंट होने वाला है, इसी को बताने के लिए ये फरमान जारी की जा रही थी। यहाँ पे दो साइड में तो ये कम्प्लीटली हो चुकी थी, अब तीसरा साइड होता है वो आ रहा होता है वहाँ पे जहाँ पे अभी wang lin फाइट कर रहे होते हैं और वहाँ पर आने वाले होते हैं। तो इसी के साथ हमें दिखाया जाता है तीसरे फरमान जारी करने वाले बंदे को जो कि निकल चुका था और उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा होती है तो उसे पहुंचने में ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला होता है। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है wang lin और उसके फाइट, मतलब wang lin और सेक्ट मास्टर के बीच की कन्वर्जेशन को, जहां पे अभी फाइट होने वाली है। तो इस फाइट को हम नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे और देखेंगे क्या होगा कि अगर वहां पे वो फरमान लेकर वो रॉयल आर्मी वाला बंदा आ जाए तो क्या होगा, क्या wang lin फिर भी उसको मार पाता है या फिर नहीं, क्योंकि वो एक रॉयल एडिक्ट था तो उसको सबको मानना ही पड़ता। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।